हेलो आप सब का स्वागत है हमारे यूट्यूब चनल चाहेमिसर में आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर प्याज आलू की भजिया तो देखे बहुत टेस्टी बहुत यमी अच्छ आपने भजिया में टमाटर नहीं देखा होगा मगर अब देखेगा वह इसने इतना अच्छा का टेस्टी स्वाद आता है कि आप बना करके देखेंगे तो एक बार बहुत खुश होने वाले तो देखे प्याज आलू मिरच टमाटर और धनिया यह देखे एक बाउल ले लेंगे हैं बेसन यह आप जीसे साब से बनाएं उसे साब से बेसन ले लेंगे कुछिन की रेनिस में आट करेंगे जैसे प्याज एक मीडियम साइज का प्याज कटके रखा था वो भी डाल दिया है मिरच एक स्पून हरी धनिया एक स्पून आलू मीडियम साइज का एक काटके रखा था बारीक बारेक तो उसको डाल दिया है टमाटर एक बारी कटा हुआ इसे गाइस टमाटर वगरा का टीस्ट बहुत टैंगी आता है तो यह फ्लेवरफुल मसाले कुछ हल्दी पाउडर कलर के लिए मिर्च स्वाद के अनुसान दन्या पाउडर हाप टेवल स्पून चटपटा स्वाद देने के लिए चाट मसाला हीन 2-3 पिंच नमक स्वाद के अनुसार इसको मिक्स करेंगे अब इसमें पानी वगरा नहीं एट करेंगे क्योंकि टमाटर और प्याज डाला है और आलू भी है तो इसमें हमने नमक भी डाला है तो वह पानी छोड़ेगा तो यह देखे अब हम डालेंगे पानी यह पानी लग रहा हूं और गंदा नहीं है क्योंकि वह ही प्याज वाली कटोरी में हमने कर लिया है पानी इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है तो यह ही डालते हुए हम बना लेंगे जैसे हम भजिया का बैटर बनाते हैं बस उसी तरह से हम बनाएंगे बहुत जादा गीला नहीं दो स्पून के करीब और फिर 10 मिट के रहे रेस्ट पर रख देंगे मिक्स करके तो देखिए 10 मिट हो चुके हैं और आब इसमें में इंक्रिदेंट आट करेंगे वह है होट होट ऑयल जो की 2 स्पून डालेंगे इससे हमारे क्रस्पी और यमी पकोड़े बन करके तयार तो देखिए गर्म था इसलिए हमने हांस से नहीं मिलाया है इस्पून से ही ओयल को मिक्स कर दिया है तो देखिए ओयल हम अपना फ्लेम पर चला चुके हैं तो चलिए अब इनकी छोटी-छोटी सी बजिया पनाते हैं तो यह देखिए अच्छे से दुआ निकल रहा है तो पर को भाब उस पर हम डालेंगे आइरिण की गडाय इसलिए है को ध्यूम अब अवगरता है भ simplemente पिर नहीं है मिदियम की है क्यूंअ यह बहुत थैज पर टाल दालने हैं तो उपर से क्रिस्पी नहीं प्क जाएं के अंदर से कुक नहीं होंगे इसलिए तो यह देखिए त हम इससे सेखना है ताकि यह क्रिस्पी और यमी बने अपी तक आपने भजिया में टमाटर वगारा नहीं देखा होगा डालते हुए मगर यह टमाटर डालने से इसका बहुत टेस्टी स्वाधा आता है तो यह देखिए इस तरह से सारे कुक कर लेंगे यह हमारे कुक हो चुक है तो इसी तरह से हम अपने सारे के सारे पकोड़े बना करके त्यार कर लेंगे लॉब देखे आप इसे चाहे तो टीशू पेपर पर निकाल करा रख सकते हैं या इस इसा ही सरव करें जिलिए इसी तरह से सारे बना लेते हैं यह दो सारे के सारे पकोड़े हमारे रबक रेडी हो चुके तो यह सरव करते हैं यह देखें गाइस हमने हरी मिरच और तीखी चटनी के साथ सब किया है आप जिस भी चटनी को पसंद करते हैं उसके साथ सब कर सकते हैं बहुत यमी बहुत टेस्टी लगते हैं चाय के साथ बहुत अच्छे जाते हैं तो अगर हमारी रेस्पी पसंद आयो तो लाइक सब्सक्